तो संसद मार्क पे मैं हूँ बाबा साथ जोक्टर मेटकर की जहनती का जशन है और पीछे आप देखेंगे तो ये कुछ स्टेट्यूस बने हुए हैं जिसमें भारत के जो महानायक और महानायका हैं उनको दशाया गया है इनसे मैं आपको मिलवाता हूँ और दिखाता हूँ जी-समें देखेंगे तो मानेवर कांशीराम साहिब का बहुत छुब सुर्पत करते पूस्ब्स सपथा बना है और व्यदी की खूबसूरत अदमकत से ज्यादा बड़ी मानेवर कांशीराम साहिब की मूощी बनी हुए है औरनी के पीछ आप जब आगे बढ़ेंगे तो आपको फ़ता चलेका जी साप इलम सिंग आप लुग पास के लोगों का तो यह बहुत पसंदिता करेकरम होता है और मैं आपको आगे मिलवा देता हूँ, अभी आपको दिखाता हूँ कि किस तरह के इंजाम है, आप इधर आप देखेंगे, तो बाबा साहिब दुक्टर अंबेटकर की बहुत फूरत प्रदीमा बनी हुई है, यहाँ आप देखेंगे तो माता रमाई जो है, उनकी बहुत प्रदीमा बनी हुई है, और बाबा साहब दुक्टर अंबेटकर अपने जो अंदाज उनका है, उनकी दिखाते हुए कि आप सत्ता के प्रतिष्टान तक पोचिए, सत्ता के केंदर तक पोचिए, अपने घौजन जो मसले हैं, उनका हल कीजिए, उसको देखते हुए, आप बाबा साहब को बनाने में उनके करेकरमों को सफल बनाने में माता रमाई ने अपना पूरा जीवन लगा दिया तो उनकी को याद करते हुए, बाबा साहब को चंबेटकर और माता रमाई के बहुत गुप्सुरा स्टैचू है, और इनके प्रती लोग अपना समतन जाहिर कर रहे हैं, इनके साथ सेल्फी ले रहे हैं, क्योंकि एक जश्टन का माहूल है, और जश्टन के लिए तमाम लोग अपनी यादों में इसको समेटना चाहते हैं, इसरफ आप देखेंगे तो हमारे राश्टर पिता जोतीबा फुले और माता सावित्री बाए के बहुत खुब साथ के बाद तुरंट उनके पीछे जो है विरासत जो कहें कि हम कहते ही विरासत को आगे को आगे को लेके जा रहा है, तो मानेवर काे याद कर रहे है उनको कुछ अर्पित कर रहे हैं और याद कर रहे हैं कि कैसे राष्ट पिता जोदीबाब फूले ने महिलाओं के लिए शूद्रों के लिए अति शूद्रों के लिए सिक्षा के द्वार खोले पाजीवन काम किया लोगों की भलाई के लिए और जो उन्होंने अलग जगाई जो क्रांती की मसाल चलाई थी उसे एक के बाद एक के बाद एक जो बहुजन नाइक नाइक हैं वो आगे लेके जा रहे हैं तो यह विरासत जो है और आगी बड़ी विरासत है पीछे कौन है इनके मैं आपको दिखाता हूं राष्ट पिता जोदीबाब फुले और मता साव पिले के पीछे जब आपाएंगे तो आपको समराठ अशोक दिखाई देंगे जो कि एक जन्प्रिय राजा के तोर पे बुद्ध के धमका प्रचार करने के तोर पे और मानव कल्यान के लिए जिन्होंने युद का रास्ता छोड़कर बुद्ध का रास्ता अपनाया और जो समराठ की विरासत को भी आयां पर याद करते हुए कि राश्तबिता जोतीवाब फूले और माता सावीतरवाइब फूले के पीछे जो विरासत आ वो समराठ अशोक तक जाती हुई उनको यह याद कर रहे हैं और फिर यह जड़े जांकर जाकर मिलती है वो जड़े जो हैं आत्मा, गौतम बुद्ध, उनका संदेश और उनकी विरासत वहां ये जड़े जाके मिलती हैं, और उन जड़ों से जो विस्तार होता है, वो भौजन विरासत को आगे लेके जाता है, तो यहां पर आप देखें, बुद्ध को नमण करते हुए भी लोग हैं, कहां से आई हैं कि अधे अरह यहां के रहने याँ दोसाल से करेक्रम हो नहीं रहा था में करे करे करेक्रम को नियुक्त है लिए को बहुत खुश्ची है बहुत बहुत अच्छा लगर है मनुवरलाल गौतम मेरा नाम और हम 30 वर्शू से लगातों कंटिनुु आ जो कि करोना की वैसे नहीं आए बाकि हम रेगुलर और इस टाइम दो हम निकल जाता है सुबह जल्दी आते हैं छे बजे घर से निकल के और वी आई पी जो पास होते हैं उन में जाके फिर यहां से नो तस बजे निकल जाते हैं कि तमाम लोग सिर्फ दिली से नहीं तमाम जगे से अलग अलग जगे से पहुच रहे हैं मात्मा बुद्ध, सम्राट अशोक, राष्ट पिता जोती बाफुले, माता साविती बाए और उसके बाद बाबा साब्डुक्टर मेटकर, माता रमाई और आगे जो इस विरासत को ले राष्ट पिता जोती बाफुले, उनके कारेकर्मों को, उनके योगदान को इस बाबा साब के जन्मों साथ पर भी याद किया जा रहा है, बहुत कास्मों का हो जाता है, कि लोग अपने फुर्फों को याद कर रहे हैं, मेरे नाम सुमें चोहन है, इस वीडियो स्टोरी में